हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इतिहास के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, जो कि है वियना की संधि, यानी कि इसे viena congress की संधि भी कहा जाता है। ठीक है, viena congress की संधि भी कहा जाता है, और जो कि हुआ था 1815 में। ठीक है, याद रखिएगा कि ये हुआ कब था, वियना की कांग्रेस 1815 में हुआ था, इसे वियना की संधि भी कहा जाता है। तो इस संधि में क्या था, तो चलिए समझते हैं कि क्या था। आप लोगों ने पहले से पता, मैंने एक वीडियो डाला हुआ था नेपोलियन के बारे में। नेपोलियन बोनापार्ट जो कि फ्रांस के शासक थे, उसने यूरोप को, पूरे यूरोप को पूरा तरह से बर्बाद कर दिया था। लड़ाइयाँ लड़ लड़ के पूरी तरह से तहस नहस कर दिया था। ठीक है, तो लगभग उसने लगभग पूरे यूरोप ने 20 से भी अधिक वर्षों तक नेपोलियन से युद्ध झेला। पूरे यूरोप ने नेपोलियन से युद्ध झेला भी, बहुत सारा नेपोलियन ने यूरोप के देशों का नुकसान किया था। लेकिन फिर क्या हुआ कि यूरोपीय शक्तियों ने मिलकर नेपोलियन को हराया। ठीक है, सभी यूरोपीय शक्तियों ने मिलकर नेपोलियन को हराया और उसे एल्बा द्वीप में भेज दिया। नेपोलियन उस समय फ्रांस का सबसे शक्तिशाली शासकों में था और उसने यूरोप को तहस नहस कर दिया था। यूरोप के सारे देश के प्रतिनिधि मिल करके नेपोलियन को हराया और नेपोलियन को एल्बा द्वीप में भेज दिया। और इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद सभी विजयी देशों का प्रतिनिधि वियना में एकत्रित हुए। कहाँ पर एकत्रित हुए? वियना में। सभी जो जो, जो जीते हुए देश थे, जो वियना, जो इस लड़ाई में जिसने नेपोलियन को हराया था, जो सभी विजयी देशों के प्रतिनिधि ऑस्ट्रिया के राजधानी वियना में एकत्रित हुए एक बैठक करने के लिए। अब यहाँ ना, ये जो ये सभी देशों के राजदूतों का एक तरीका से एक सम्मेलन था, और वो जो कब हुआ था, वो सितंबर 1814 से जून 1815 के बीच आयोजित हुआ था। ठीक है, मैंने बताया कि यूरोपीय देशों ने नेपोलियन का हराया और यूरोपीय देशों के प्रतिनिधि वियना में एकत्रित हुए थे 1814 में। एकत्रित हुए थे इसलिए कि थोड़ा बैठक किया जाए और किस तरह से हमारा उसका जो नुकसान हुआ था उसके बारे में उसको डिसीजन लिया जाए। तो होता क्या है कि यूँ तो आप कह सकते हैं कि यूरोप में बहुत सारे देश थे, यूरोप के बहुत सारे देशों का प्रतिनिधि इसमें शामिल हुए थे इस बैठक में, लेकिन सारा दबदबा इन चार देशों का था। सबसे ज़्यादा दबदबा इन चार देशों का था। कौन था? ब्रिटेन, पर्सा, रूस और ऑस्ट्रिया। इन चार देशों का ज़्यादा दबदबा इस बैठक में था। ठीक है, अब इसमें क्या, ये बैठक क्यों बुलाया गया था? तो इसमें बैठक में ये बुलाया, इसलिए बुलाया गया था कि, आ, कि बात करने के लिए कि लड़ाई में जो नेपोलियन ने हमारा जो नुकसान किया है उसको लेकर हम क्या कर सकते हैं। और इस बैठक की अध्यक्षता, इसका अध्यक्षता कौन किया था? ऑस्ट्रिया के राजनेता मेटरनिख ने किया था।
ऑस्ट्रिया के राजा राजनेता थे मेटरनिख ने इस बैठक का, वियना के संधि वाले बैठक का अध्यक्षता किया था। ठीक है, अब इस बैठक का अगर उद्देश्य देखा जाए, क्या उद्देश्य था, तो मैं पहले बता दूं कि आप समझ लीजिए कि इस बैठक का उद्देश्य यह था कि जो जिस जिस देशों ने मिलकर इसको नेपोलियन का हराया था, तो जो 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 देश विजयी देश थे उन्हें पुरस्कार देना था और जो हारे हुए देश थे उसे दंड करना था। ये पहला उद्देश्य था इस बैठक का। जो जीता जो जीता हुआ देश था उसे पुरस्कार दिया जाएगा और जो हारे हुए देश है उसे दंड दिया जाएगा। ये पहला उद्देश्य हुआ। और दूसरा उद्देश्य इस बैठक का ये था कि युद्ध में से पहले जैसा यूरोप था, लड़ाई से पहले यूरोप जिस तरह से था अच्छा था, उसी तरह से यूरोप को फिर से बनाना था। ये था दूसरा उद्देश्य। और तीसरा उद्देश्य ये था कि यूरोप में शांति स्थापित करना। यानी कि ये सारे तीन उद्देश्य पूर्व मुख्यतः थे। उसके अलावा हमने कुछ और उद्देश्य भी बताया हुआ। देखिए, कांग्रेस का मुख्य उद्देश्य फ्रांसीसी क्रांतिकारी युद्ध, नेपोलियन युद्ध और पवित्र रोमन साम्राज्य के विघटन से उत्पन्न होने वाले कई मुद्दों और समस्याओं का हल करना था। तो आप लोग अच्छे से समझ गए हैं कि इसका बैठक का उद्देश्य यह था कि कैसे पहले वाले यूरोप को स्थापित किया जाए। अब हम लोग और बढ़िया से समझते हैं कि उद्देश्य और सिद्धांत इस बैठक हुआ था, इस बैठक में किस किस बातों पर एग्रीमेंट हुआ था, समझौता हुआ था, आखिर क्या मकसद रहा इस उद्देश्य, क्या क्या फैसला इस उद्देश्य का निकला था इस बैठक का। तो देखिए, इस बैठक का जो पहला मकसद ये था कि इस संधि का मुख्य उद्देश्य उन समस्त परिवर्तनों को समाप्त करना था जो नेपोली नेपोलियाई युद्ध के दौरान हुए थे। नेपोलियन ने पूरे पूरे यूरोप को तहस नहस कर दिया था और नेपोलियन ने कुछ बहुत सारे बदलाव लाए थे जो कि वहाँ के देशों के लिए अच्छा नहीं था। तो इस बैठक में यह डिसाइड किया गया कि जो नेपोलियन ने जो जो बदलाव लाया था उन सबको ख़त्म कर दिया जाए। ये पहला उद्देश्य हुआ। दूसरा उद्देश्य क्या था? फ्रांसीसी क्रांति के दौरान हटाए गए बूढ़े वंश की सत्ता को पुनर्स्थापित करना। यानी कि जो फ्रांसीसी क्रांति की वजह से जो वहाँ पर जो सत्ता में जो सरकार थी उस सत्ता को हटा दिया गया था, उस जो हटा दिया गया था सरकार उसको वापस उस सरकार को लाया जाए, तो ये दूसरा उद्देश्य रहा था। तीसरा क्या था? फ्रांस के उन प्रदेशों से वंचित वंचित करना जिन पर नेपोलियन ने अधिकार कर लिया था। नेपोलियन ने जो नेपोलियन था फ्रांस का था और उसने बहुत सारे जो यूरोप के राज्य को जीत लिया था, तो उस जो भी जो राज्य को जीत कर अपने कब्जे में कर लिया था तो उन उन जगहों को फिर से वापस लेना ये उसका और एक उद्देश्य में से था बैठक का। ठीक है, उसके बाद का क्या उद्देश्य था? देखिए, फ्रांस की सीमाओं पर अनेक राज्यों की स्थापना करना ताकि भविष्य में फ्रांस अपने साम्राज्य का विस्तार न कर सके, क्योंकि जो नेपोलियन तो फ्रांस का था और ठीक है, और बोले इस लोगों को इन लोगों ने डिसाइड किया किया कि फ्रांस की सीमाओं में अलग अलग देश बनाया जाए, ऐसा मजबूत देश बनाया जाए ताकि फ्रांस अपने राज्य का विस्तार ही नहीं कर सके, अपने राज्य को और बढ़ा नहीं सके, क्योंकि उसके चारों तरफ अलग अलग देश बना देंगे। ठीक है, नेपोलियन ने उनचालीस राज्यों का जो जर्मन महासंघ स्थापित किया था उसे बनाए रखना।
तो नेपोलियन ने उन, जो उन उनचालीस राज्यों का एक संघ बनाया था उससे बनाए रखने का फैसला लिया था इस बैठक में। फिर क्या था, यूरोप में नई रूढ़िवादी व्यवस्था स्थापित करना। इसका बैठक का और एक उद्देश्य था कि यूरोप में रूढ़ी व्यवस्था, रूढ़िवादी व्यवस्था यानी कि शांति स्थापित करना, ठीक है, इसका उद्देश्य रहा था। तो इस बैठक में कुछ सिद्धांत भी दिए गए थे। ये जो मैं वियना की संधि हुई थी तो कुछ सिद्धांत का भी बात हुआ था। तो पहला बात था क्या, क्षतिपूर्ति का सिद्धांत, क्योंकि जो कि नेपोलियन ने जो नेपोलियन ने यूरोप के कई देशों को बहुत ज़्यादा नुकसान किया था, तो उन्हें भरपाई भरपाई करना और उसके अर्थव्यवस्था को फिर से विकास करना ये चाह रहे थे, ठीक है। तो जिन देशों को नेपोलियन ने नष्ट किया था और जिन जिन्होंने उसके खिलाफ संघर्ष किया था उनकी क्षतिपूर्ति करना और उन्हें पुरस्कृत करना स्वीकार किया गया, और जिन देशों ने नेपोलियन का साथ दिया उन्हें दंडित कर दिया गया। यानी इस बात में इस सिद्धांत पर बल दिया गया कि जिन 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 देशों ने जिन जिन देशों, देखिए क्या क्या है कि नेपोलियन के साथ बहुत सारे देश लड़े थे तो बहुत सारा नुकसान हुआ था उन देशों का, तो जो जिन देशों का नुकसान हुआ है उनका भरपाई करना, उनको कुछ रकम देना ताकि वो अपने देश में सुधार कर सके, और जिन जिन देशों ने नेपोलियन का साथ दिया था तो उन उन देशों को क्या करना था, दंड देना था। तो इस सिद्धांत पर इसमें बात हुई थी। दूसरा सिद्धांत यह था शक्ति संतुलन का सिद्धांत। इसमें क्या हुआ तो कि इस इसका प्रमुख सिद्धांत शक्ति संतुलन था, अर्थात कोई देश इतना शक्तिशाली न बन पाए कि वह दूसरों के लिए खतरनाक बन जाए। इसलिए फ्रांस पर प्रतिबंध लगाने के लिए हॉलैंड, स्विट्जरलैंड, बवेरिया तथा सार्डिनिया का विस्तार किया गया। देखिए शक्ति संतुलन का अर्थ ही होता है कि हर देश की शक्ति बराबर बराबर होना, कोई भी एक देश से दूसरे देश ज़्यादा शक्तिशाली नहीं बनना। जब कोई देश अगर ज़्यादा शक्तिशाली बन जाता है तो वो दूसरे देशों पर आक्रमण कर देता। तो यही इसलिए इसने क्या किया, शक्ति संतुलन पर बल दिया कि कोई भी देश ज़्यादा शक्तिशाली ना बन पाए, क्योंकि अगर ज़्यादा शक्तिशाली बन जाएगा तो किसी दूसरे के देश के लिए वो खतरा बन सकता है, ठीक है। इसलिए शक्ति संतुलन पर इस बैठक में बात हुआ था, ठीक है। तो आ, तो उम्मीद है आप लोग को सारा चीज़ समझ में आ गया है वियना संधि के बारे में कि ये संधि एक्चुअल में था क्या और इसमें किस तरह से क्या क्या नीतियों पर बात हुई थी। उम्मीद है आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। अगर आप लोग को किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए या किसी सब्जेक्ट पर लेकर वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में एक नए टॉपिक को लेकर।